बलिदानी गणेश Ram Kunjam, यह नाम आज छत्तीसगढ़ की जनता के जुबान पर है। ये वे बलिदानी हैं जिन्होंने चीनी सेना के तीन दर्जन से अधिक सैनिकों को मारने के दौरान भारत की सैन्य टुकड़ी में शामिल थे। बलिदानी ganesh kunjam कुछ माह पहले ही लद्दाख में तैनात हुए थे। कभी कांकेर जिले के चारामा ब्लॉक के कुरुटोला गांव की गलियों में गणेश का बचपन बीता और जवान होते होते देश सेवा का भाव लिए सेना में शामिल हो गया। देश और छत्तीसगढ़ का यह सपूत कम उम्र में अपने सैनिक जीवन के सर्वोच्च शिखर को प्राप्त कर गया। गणेश हमारे बीच सशरीर तो मौजूद नहीं है, लेकिन दिलों में हमेशा मौजूद रहेंगे। बलिदानी ganesh kunjam का बलिदान देश कभी भी भुला नहीं पाएगा। यह कैसी विडंबना है, जब कोई सैनिक बनता या सेना में जाता है तो किसी को यह मालूम नहीं होता कि वह देश का रक्षक बन चुका है। उसके बलिदानी होने पर उसे सारा देश जानने लगता है और उसे हमेशा याद भी रखता है। बलिदानी गणेश का भरा पूरा परिवार है, उसका विवाह भी नहीं हुआ था। उसकी बहन और माँ सभी गमगीन जरूर थे, लेकिन गर्व चेहरे पर साफ दिखाई दे रहा था। बलिदानी गणेश ने जहां स्कूली शिक्षा प्राप्त की, उसे लोग अब गणेश के स्कूल के नाम से पुकारेंगे। यह प्रदेश सरकार का अच्छा फैसला है और हर बलिदानी के नाम पर कुछ न कुछ होना भी चाहिए ताकि उसे भुलाया न जा सके। प्रदेश सरकार ने 20 लाख रुपए का चेक उसके पिता को सौंपा। अब उसके परिवार का एक सदस्य प्रदेश शासन में नौकरी भी करेगा। अब सरकार की जिम्मेदारी है कि बलिदानी गणेश के परिवार को कोई तकलीफ न हो। यह तस्वीर भी भुलाई नहीं जा सकेगी जब मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने छत्तीसगढ़ के बलिदानी सपूत को कांधा दिया। बहन के नम आंखों ने श्रद्धांजलि दी और भाई के पार्थिव शरीर पर फूल चढ़ाए। परिवार के सदस्यों में से सबसे छोटे सदस्य ने भी अपनी श्रद्धांजलि दी। किसी भी बलिदानी सैनिक के पार्थिव शरीर पर माहौल गमगीन जरूर होता है, लेकिन देश के लिए गर्व और दुश्मन के लिए गुस्सा भी साथ नजर आता है। बलिदानी गणेश के परिवार के सदस्यों ने जो पुष्प उसके पार्थिव शरीर पर चढ़ाए हैं, उसकी अभिलाषा, उसकी इच्छा आज छत्तीसगढ़ के इस सपूत ने भी पूरी कर दी। प्रसिद्ध कवि स्वर्गीय माखनलाल चतुर्वेदी की कविता पुष्प की अभिलाषा की कुछ पंक्तियां आज हमें याद करनी चाहिए ताकि पुष्प और बलिदानी सैनिक के बीच के रिश्ते की गहराई को समझा जा सके। चाह नहीं मैं सुरबाला के गहनों में गुथा जाऊं, चाह नहीं प्रेमी माला के बिंद प्यारी को ललचाऊं।
चाह नहीं सम्राटों के शव पे हरि डाला जाऊं, चाह नहीं देवों के सिर पर चढ़ूं भाग्य पर इठलाऊं। मुझे तोड़ लेना वनमाली, उस पथ पर देना तुम फेंक, मातृभूमि पर शीश चढ़ाने जिस पथ जावे वीर अनेक। डीएनएक्स परिवार की ओर से बलिदानी गणेश राम कुंजाम को शत शत नमन।